आप सभी का स्वागत है हमारे चैनल exam cluster में। इस वीडियो में हम बात करेंगे CHSL और NTPC के बारे में और देखेंगे दोनों में क्या फ़ायदे हैं और क्या नुकसान है और दोनों को कंपेयर करके चेक करेंगे बहुत सारे फैक्टर्स के ऊपर में कि दोनों में से बेटर कौन है। तो चलिए इस वीडियो को शुरू करते हैं। वीडियो शुरू करने से पहले मैं आप सभी को बोलना चाहूँगा कि अगर आप RRB NTPC की तैयारी कर रहे हो तो आपको प्रीवियस ईयर क्वेश्चन पेपर की जरूरत जरूर पड़ती होगी। तो अगर आपको प्रीवियस ईयर NTPC का क्वेश्चन चाहिए, वो भी एक pdf में सारे क्वेश्चन पेपर्स कलेक्टेड, तो आप हमारे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में उसका लिंक दिया हुआ है, वहाँ से आप उसे ले सकते हो। सबसे पहला पॉइंट जो है वो है salary. जैसे कि आप यहाँ देख सकते हैं salary CHSL का आपको यहाँ दिख रहा होगा कि मैक्स मैंने लिखा है 2400 ग्रेड पे और मिनिमम 1900 ग्रेड पे। ये salary नहीं है, ये एक्चुअल salary नहीं है, ये ग्रेड पे है। ग्रेड पे के बेसिस पे ही salary बनती है। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं कि CHSL का जो मैक्सिमम ग्रेड पे है वो 2400 है और जो उसका मिनिमम ग्रेड पे है वो 1900 है। और उसी तरह से अगर आप NTPC का देखिएगा, RRB NTPC का, और ये चीज़ गौर कीजिएगा कि ये ट्वेल्थ बेसिस पे हम मैं कंपेयर कर रहा हूँ, इंटरमीडिएट लेवल पे मैं कंपेयर कर रहा हूँ, इसमें ग्रेजुएशन वाले पोस्ट को मैंने इंक्लूड नहीं किया है। तो जैसा कि आप देख सकते हैं ये NTPC का है, RRB NTPC जो कि ट्वेल्थ लेवल का है। तो इसका जो मैक्सिमम salary है वो आप देख सकते हैं, मैक्सिमम ग्रेड पे salary का वो है 2000 और जो इसका मिनिमम ग्रेड पे है वो है 1900। तो आप यहाँ पर कंपेयर करके देख सकते हैं कि दोनों का जो salary है वो मिनिमम 1900 ही है। NTPC का भी 1900 है और आपका CHSL का भी 1900 है, बट मैक्सिमम में थोड़ा सा डिफरेंस है। CHSL का जो मैक्सिमम है वो 2400 है और, और जो NTPC का मैक्सिमम है वो 2000 है। अब चलिए देखते हैं प्रमोशन। प्रमोशन में देखिए यहाँ पर मैंने लिखा है CHSL में डिफिकल्ट। CHSL का जो प्रमोशन होता है मतलब डिपार्टमेंटल एग्जाम होकर के जो आपका प्रमोशन का जो प्रोसेस है वो बहुत लेंदी है थोड़ा, तो इसमें डिफिकल्ट प्रमोशन है। और जो आपका जो NTPC का प्रमोशन होता है वो ईजी होता है। और सबसे बेसिक बात जो है इसमें ध्यान देने की वो क्या है कि CHSL का जो प्रमोशन वाले एग्जाम होते हैं वो रेगुलर नहीं होते हैं, और जो रेलवे का जो प्रमोशनल एग्जाम्स होता है वो बहुत ही रेगुलर होते हैं, रेगुलर बेसिस पे कंडक्ट कराए जाते हैं, इसलिए प्रमोशन रेलवे में ईजिली होता है एज कंपेयर टू CHSL। अब देखते हैं तीसरा पॉइंट जो है वो है वर्किंग लाइफ, कि दोनों में वर्किंग लाइफ वर्किंग एनवायरनमेंट किसका ज़्यादा अच्छा है। तो देखिए वर्किंग लाइफ में अगर आप बात करते हैं तो CHSL में जो दो पोस्ट होता है PA और SA, पोस्टल असिस्टेंट और सॉर्टिंग असिस्टेंट, इसका बहुत ज़्यादा डिफिकल्ट होता है वर्किंग लाइफ, क्योंकि इसमें वर्क प्रेशर बहुत ज़्यादा होता है PA और SA का। इसके अलावा जितने भी पोस्ट्स हैं जो CHSL में आपको मिलता है उनमें और NTPC में जो आपको पोस्ट्स मिलेंगे उनमें कुछ खासा अंतर नहीं है काम के बेसिस पे। तो वर्किंग लाइफ में केवल ये PA SA का जो पोस्ट अगर आप हटा दीजिएगा तो बाकी दोनों केसेस में NTPC और CHSL में वर्किंग लाइफ दोनों का सेम है, क्योंकि दोनों में आपको क्लर्क वाला जॉब ही करना है, इसलिए दोनों आपको आप एक तराजू में तौल सकते हो। उसके बाद देखते हैं हायर स्टडी प्रिपरेशन टाइम, कि दोनों में से कौन सा जॉब अगर आप करते हो तो आपको हायर स्टडीज़ के लिए टाइम मिल पाएगा।
क्योंकि बहुत सारे जॉब्स में होता है कि उनका वर्किंग आवर बहुत ज़्यादा होता है, तो ये पॉसिबल नहीं हो पाता है कि आप हायर स्टडी को कंटिन्यू रख पाएँ। तो इसलिए इस दोनों में भी आप जानिए कि CHSL और NTPC इन दोनों में भी है कि सेम ही है, वर्किंग आवर भी दोनों का लगभग सेम है। तो इसमें एक चीज़ है कि तो आप CHSL में जॉब करिए चाहे आप NTPC में जॉब करिए, आपको सेम टाइम ही मिलेगा। तो ऐसा नहीं होगा कि आप CHSL ज्वाइन कर लेते हो तो आपको हायर स्टडी करने का टाइम मिल जाएगा या NTPC में मिलेगा, दोनों में आपको सेम टाइम मिलेगा। तो इसलिए आप इसलिए आप अगर हायर स्टडीज़ को फोकस करके अगर जॉब लेना चाहते हो तो आप दोनों में से कोई भी चूज कर सकते हो, CHSL या NTPC। अब अगला पॉइंट है वो है transfer, जो कि सबसे इंपॉर्टेंट पॉइंट है। जैसे कि आप यहाँ देख सकते हैं transfer, transfer में देखिए बहुत बड़ा डिफरेंस है दोनों में। एक तो है कि देखिए CHSL में ऑल ओवर इंडिया transfer आप ले सकते हो। आप अगर मान के चलिए कि आप बिहार में रहते हो और आपका पोस्टिंग दिल्ली में हो गया, तो कल को जा करके आप कुछ सालों के बाद फिर आप बिहार में भी transfer ले सकते हो आराम से CHSL में, सेंट्रल गवर्नमेंट का। देखिए दोनों ही सेंट्रल गवर्नमेंट का जॉब है, CHSL भी और NTPC का जो जॉब है दोनों सेंट्रल गवर्नमेंट का है, लेकिन transfer में बहुत बड़ा डिफरेंस, क्योंकि जो देखिए अब यहाँ पर होता क्या है ना कि रेलवे का जो transfer होता है वो इंट्रा जोन होता है। इंट्रा जोन मतलब अगर आपका जॉब पोस्टिंग मान लीजिए पटना जोन में हुआ था, तो आपका जितना भी transfer होगा वो पटना जोन के अंदर में जितने भी स्टेशन हैं उसी में होगा। ऐसा नहीं होगा कि आपने ज्वाइन किया था पटना जोन में और आपको फिर transfer मिल जाएगा कलकत्ता जोन में या दिल्ली जोन में या मुंबई जोन में। एक बार जिस जोन में आपका जॉब लग गया समझिए आपको उसी जोन में फिर लाइफ टाइम भर रहना है। इंट्रा जोन transfer होता है, मतलब उस जोन के अंदर में रेलवे मान के चलिए पटना जोन के अंदर जितना बड़ा जो भी उसका जोन है उसके अंदर जितने भी स्टेशन हैं उसमें आपका transfer हो सकता है, लेकिन उस जोन के बाहर, पटना जोन के बाहर आपका transfer नहीं होगा। और वही चीज़ CHSL में एक फ़ायदा है कि आप किसी भी स्टेट में आपका पोस्टिंग हुआ हो, फिर आप वहाँ से फिर से transfer ले करके अपने होम स्टेट में पोस्टिंग ले सकते हैं। तो ये बहुत बड़ा पॉइंट है दोनों के बारे में, जिसे आप ध्यान में रखिएगा। तो अगर आप अपने हिसाब से इसमें चूज कर लीजिएगा कि आपके लिए क्या ज़्यादा बेनिफिशियल होगा, CHSL या NTPC। अब अगला है जो है वो एक्स्ट्रा बेनिफिट्स, कि एक्स्ट्रा बेनिफिट्स दोनों में से किस जॉब में ज़्यादा मिलता है। तो जैसे कि आप देख सकते हैं CHSL, CHSL में देखिए पहले आप देखिए इसमें NTPC, NTPC में आपको मेडिकल और फ्री पासेस, आपको जैसे पता होगा रेलवे में जब भी कोई काम करता है तो उसके फैमिली मेम्बर्स को फ्री पासेस दिए जाते हैं ट्रैवल के, कि वो फ्री में ट्रैवल कर सकते हैं। उसी तरह से उनका रेलवे वालों का अलग अलग से हॉस्पिटल भी होता है, तो मेडिकल का जो ट्रीटमेंट होता है आप उस रेलवे हॉस्पिटल में जाके करा सकते हो, वो भी ईजी हो जाता है, उसमें कुछ खास आपको दिक्कत नहीं आती है। लेकिन वही चीज़ अगर आप CHSL में ध्यान दीजिएगा तो इसमें भी वही चीज़ मिलेगा आपको, मेडिकल अलाउंस इसमें भी मिलता है, ट्रैवल अलाउंस मिलता है, होम अलाउंस मिलता है, सारा कुछ सेम मिलता है। लेकिन एफिशिएंसी की बात कीजिएगा तो इसमें कम है, इसमें आपको थोड़ा भाग दौड़ करना पड़ेगा एज कंपेयर टू NTPC। तो एक्स्ट्रा बेनिफिट्स के मामले में तो NTPC मतलब रेलवे का जॉब ही ज़्यादा बेटर है। अब अगला है स्किल टेस्ट, ये भी बहुत इंपॉर्टेंट पॉइंट है, ये देख लीजिए। देखिए स्किल टेस्ट जो है उसमें आप देखिएगा कि CHSL का अगर आपको जॉब चाहिए तो आपको इसमें सारे पोस्ट, CHSL के अंदर में जितने भी पोस्ट्स हैं उसके हर एक पोस्ट के लिए आपको स्किल टेस्ट देना पड़ेगा, मतलब टाइपिंग टेस्ट इसमें हर पोस्ट के लिए आपको देना पड़ेगा। और वही अगर आप NTPC में बात कीजिएगा, ट्वेल्थ लेवल पे मैं बात कर रहा हूँ, इंटरमीडिएट लेवल पे, तो RRB ntpc में केवल दो पोस्ट हैं जो कि इंटरमीडिएट लेवल पे हैं, जिनके लिए आपको स्किल टेस्ट देना है, बाकी सारे पोस्ट में स्किल टेस्ट नहीं होगा। तो ये पॉइंट याद रखिएगा कि ntpc में, rrb ntpc में जो 2020 में होने वाला है, इसमें केवल दो पोस्ट है जिसके लिए आपको स्किल टेस्ट देना है। और वही chsl का कोई भी पोस्ट हो, छोटा हो बड़ा हो, किसी भी पोस्ट, कोई भी कैसा भी पोस्ट हो, उसमें आपको स्किल टेस्ट देना है। अगर आप स्किल टेस्ट के लिए प्रिपरेशन करना चाहते हो तो आप हमारा 101 पैसेज वाला टाइपिंग ई बुक खरीद सकते हो, जिसमें सेम फॉर्मेट में जिस टाइप से आपका एग्जाम में आएगा उसी फॉर्मेट में सारा कुछ उसमें दिया हुआ है, सारा पैसेजेस जो कि आप प्रैक्टिस के लिए यूज कर सकते हो। इसका लिंक भी डिस्क्रिप्शन बॉक्स में। अब अगला देखते हैं मेडिकल टेस्ट। मेडिकल टेस्ट के ऊपर में बात करते हैं। जैसे कि देखिए chsl का जो मेडिकल टेस्ट होता है वो एक तरह से बोलिए केवल फॉर्मेलिटी होता है कि आप कोई भी हॉस्पिटल से अपना, देखिए chsl का जो मेडिकल टेस्ट होता है वो एक तरह का फॉर्मेलिटी ही होता है केवल, क्योंकि आप इसमें क्या होता है कि आपको केवल एक हेल्थ सर्टिफिकेट चाहिए जो कि आप कहीं से भी बनवा सकते हैं, किसी भी हॉस्पिटल से बनवा सकते हैं कि आप फिजिकली फिट हैं वगैरह वगैरह। तो इसमें जो मेडिकल टेस्ट एक तरह का केवल फॉर्मेलिटी है, कुछ नहीं इसमें। लेकिन रेलवे का जो मेडिकल टेस्ट है ये थोड़ा सीरियस होता है, क्योंकि इसमें आपका आई टेस्ट किया जाता है, क्योंकि रेलवे के जॉब में आंखों की बहुत ज़्यादा डिमांड है, तो इसलिए इसका जो मेडिकल टेस्ट है वो भी थोड़ा सीरियस है। और इसमें होता है कि हर एक पोस्ट के लिए जो आपकी आई पावर है, आंखों की पावर है, उसके लिए क्राइटेरिया अलग अलग होता है। किसी पोस्ट में ज़्यादा पावर मांगता है तो किसी पोस्ट में कम पावर मांगता है। लेकिन रेलवे का जो मेडिकल टेस्ट है वो थोड़ा हार्ड है, क्योंकि इसमें वो ढिलाई नहीं देते हैं। और as compare to C H S L, C H S L में है कि आप किसी भी हॉस्पिटल से बनवा के लिए, किसी भी डॉक्टर से बनवा के लिए, तो एक फॉर्मेलिटी टाइप का केवल मेडिकल टेस्ट है इसमें। तो इसे, इसके मेडिकल देखिए chsl का एग्जाम अगर आपका क्वालिफाई हो जाता है तो मेडिकल टेस्ट आपका ज्वाइनिंग में बाधा नहीं बनेगा। लेकिन अगर आपका rrb ntpc में सिलेक्शन हो जाता है तो इसका जो मेडिकल टेस्ट है rrb ntpc का, ये आपके ज्वाइनिंग में बाधा बन सकता है कि अगर आप मेडिकल टेस्ट क्वालिफाई ना कर पाओ तो आपका जॉब हाथ से जा सकता है। अगला देखते हैं वो है syllabus. देखिए syllabus दोनों का ही सेम है, लगभग सेम है पूरा, बस अंतर क्या है कि जो chsl में आपको इंग्लिश मिलेगा और आपका जो ntpc है उसमें आपका इंग्लिश नहीं है। ntpc में च-, तीन सब्जेक्ट है केवल, एक तो है आपका मैथमेटिक्स, रीजनिंग और जनरल अवेयरनेस। और वही अगर आप chsl में देखिएगा तो इसमें आपका क्या हो जाएगा, रीजनिंग, मैथमेटिक्स, जनरल अवेयरनेस और इंग्लिश। तो केवल rrb ntpc में एक फ़ायदा है कि जिनका इंग्लिश कमज़ोर है उनके लिए rrb ntpc best है, क्योंकि इसमें इंग्लिश नहीं है। और दूसरा एक और छोटा सा बात है जो ध्यान देने वाली बात है कि rrb ntpc में जनरल अवेयरनेस को ज़्यादा इंपॉर्टेंस दिया गया है, क्योंकि देखिए जनरल अवेयरनेस का क्वेश्चन इसमें 40 है और मैथमेटिक्स और रीजनिंग का 30-30, इसलिए इसमें जनरल अवेयरनेस का इंपॉर्टेंस थोड़ा सा ज़्यादा दिया गया है as compare to C H S L. C H S L में जो चारों सब्जेक्ट्स हैं उनमें सबका 25-25 नंबर है। अब देखते हैं अगला जो पॉइंट है वो है मेरिट लिस्ट। ये भी बहुत इंपॉर्टेंट पॉइंट है मेरिट लिस्ट का, इसे भी आप जरूर ध्यान में रखिएगा, क्योंकि देखिए chsl का जो मेरिट लिस्ट बनता है उसमें टीयर 1 और टीयर 2 दोनों का मार्क्स इंक्लूड होता है फाइनल मेरिट लिस्ट बनाने के लिए। और जो rrb ntpc का जो मेरिट लिस्ट बनेगा उसमें केवल और केवल टीयर 2 का मार्क्स ही इंक्लूड होगा, मतलब टीयर 1 का मार्क्स केवल टीयर 2 तक क्वालिफाई करवा देगा, फिर टीयर 1 का काम खत्म। उसके बाद जो फाइनल मेरिट लिस्ट बनेगा वो केवल और केवल टीयर 2 का बनेगा।
और यही चीज़ CHSL में उल्टा है, CHSL में टीयर वन और टीयर टू दोनों का मिला करके मेरिट लिस्ट बनेगा। तो ये चीज़ बहुत इंपॉर्टेंट है जिसे आप ध्यान में रखिएगा। और एक बात ये भी ध्यान रखिएगा कि स्किल टेस्ट का मार्क्स ऐड नहीं होता है मेरिट लिस्ट में, स्किल टेस्ट केवल क्वालिफाइंग नेचर का होता है। तो ये सारे पॉइंट्स आपने देख लिया। और लास्ट आता है पॉइंट और एक रिस्पेक्ट, कि दोनों में से किसमें ज़्यादा रिस्पेक्ट है। तो आप जिस भी सोसाइटी में रहते हो, आप अपने अगल बगल देखिएगा तो आपको ये चीज़ अंदाज़ा पड़ ही जाएगा कि लोग किसको ज़्यादा वैल्यू देते हैं। एक क्लर्क जो सेंट्रल गवर्नमेंट का जॉब कर रहा है किसी ऑफिस में, या दूसरा आदमी जो किसी रेलवे में काम कर रहा है। इस वीडियो में इतना ही। अगर आप हमारे चैनल में नए हैं तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें।